सिटी मॉडरन प्रोटेक्टी स्कूल दार संचालि ओनलाइन क्लास में क्लासिक्स के बच्चों का एक बार फिर से स्वागत है आज का विसे है हिंदी जिसमें आज हम लोग पार्ट नंबर 3 पड़ेंगे सभी बच्चे अपने अपनी बुक ओपेंड कर लें ताकि आप आसारी से समझ सकें तो आई बच्चों हम लोग पार्ट नंबर 3 त्यानी 3 स्टार्ट करते हैं बच्चो यह आपका part number 3 क्या है part number 3 सही सही जो यह क्या है पत्र इसमें तो है दिया गया है ठीक है न? चलिए हम लोग part का उध्देश से पहले पढ़ लेते हैं part का क्या उध्देश से है हम लोग बड़े भागे साली है कि हमने स्वतंतर भारत में जन्म लिया है इसी स्वतंतरता को प्राफ्ट करने के लिए हमारे पूर्वजों ने कठिन परिस्रम किया यानि कि हम लोग बड़े किस्मत वाले हैं बड़े भागिसाली हैं जो स्वतंतर भारत में हम लोगों ने जन्म लिया है ठीक है न, क्योंकि इस स्वतंतरता को पाने के लिए हमारे जो पूरवज हैं, उन्होंने बहुत कठिन परिश्रम किया, वो परिश्रम कौन-कौन से थे जैसे की घर-परिवार, माता-पिता, सब कुछ उन्हें जो है इस स्वतंतरता के लिए छोड़ना पड़ा, यानि कर दिये, ठीक है, ऐसे सहीदों के जीवन के अंतिम छड़ों की भावनाव को पड़कर, आपका मन भी स्रद्धा से भर उखेगा, यानि कि उनके जो अंतिम छड़ते, उन छड़ों में, उनकी क्या मनोदसा थी, उनके क्या भाव थे, ठीक है न, इस चैप्टर में हम लोग वही पड़ेगे, क्या भाव थे उनके अंतिम समय में, मरने से पहले, ठीक है, तो आईए हम लोग स्टार्ट करते हैं, सन 1925, यानि कप की बात है ये, 1925 की बात है, में राम प्रसाद बिस्मिल, राम प्रसाद बिस्मिल, असफाक उल्ला खां, और कुछ युवा क्रांतिकार क्रांतिकारी कौन होते थे जो आजादी के लिए लड़ते थे, जो आजादी के लिए लड़ते थे, उन्हें क्रांतिकारी कहा जाता था, तो राम प्रसाद बिस्मिल, असफाक उल्ला खां, और कुछ युवा क्रांतिकारियों ने ससस्त्र क्रांति करने का निश्चे किया, स भन और हतियारों की कमी थी उस समय उनके पास क्या था धन की कमी थी हतियारों की कमी थी इसी कमी को पूरा करने के लिए राम प्रसाद बिस्मिल असफाब उल्ला खां और उनके साथियों ने सरकारी खजाना लूटने की योजना बनाई तो उस धन को पाने के लिए प्राप्त क इसने योजना बनाई, राम प्रसाद बिस्मिल, अस्फाक उल्लाखा और अनित कही साथी जो थे उनके साथ में थे, उन्होंने भी मिलकर के सब योजना बनाई, नौुअगस्ट 1925 की साथ, यानि 9ौ हुगस्ट 1925 की राथ की बात है, रामपरसाद बिस्मिल अपने साथियों के साथ सहारनपुर से आने वाले आठ डाउन रेल में बैट गय तो वो करण ही यह जब पूंची मुट राम प्रसाथ अर उनके साथ यह जंजीर कीच कर रेल रोग आजकर आज कर रेल गारियव में जंजीर लगी होती है जंजीर किसले लगी होती है अगर कोई emergency आ गई है तो उसके लिए जंजीर खीज दिया जाता है तो driver को एक संदेश मिल जाता है कि कोई emergency है तो उसके लिए driver क्या करता है गाड़ी रोग देता है ठीक है ना आपने कभी अगर train से यातरा की होगी तो उपर जंजीर लगी रहती है ठीक है ना वो emergency के लिए होती है तो जंजीर खीज दी खीज कर rail रोप गई और सरकारी की जोरी लूट ली जो सरकारी खजाना था उसको उन्होंने क्या दिया लूट लिए लूटने के बाद क्या हुए चिपते चिपते वे लगबग 12 बजे अपने घर पहुंचे अपने घर 12 बजे कहुंच गए सुबह 4 बजे ही पुलिस ने उन्हें गिरिपतार कर लिया पुलिस को खबर लग गई सुराख लग गया और सुबह ही आते ही पुलिस ने उनको क्या किया गिरिपतार कर लिया, अंडररेश्ट कर लिया, इस घटना को इतिहास में काकोरी कांड के नाम से जाना जाता है, इसके बारे में उच्छा भी जाता है, काकोरी कांड क्या है, तो आप लोग बता दो कि काकोरी कांड क्या है, जो इन है, तो इस घटना ये जो भटना हुई, इस इसको काकोरी कांड के नाम से इतिहास में जाना जाता है आगे आप लोग पढ़ोगी अदालत में अदालत में क्या हुआ उनको अदालत में पेस किया गया जैसे कि आज कल होता है अदालत में बगदमा चला राम परसाद बिस्मिला और उनके साथियों को फांसी की सजा उन्होंने अपनी माताजी को यह पत्र लिखा यानि कि फांसी जिस दिन होनी थी उसके तीन दिन पहले की बात है उन्होंने अपने मा को एक पत्र लिखा किसने मा को पत्र लिखा? यानि रामपरसाद बिस्मिल ने रामपरसाद बिस्मिल ने अपनी मा को तीन दिन पहले फासी चड़ने से तीन दिन पहले पत्र लिखा, 19 दिसंबर 1927 को उन्हें फासी हुई, इस दिन उनको फासी पर चड़ा दिया गया और वो सहीद हो गया, जैसे ही उनके कदम फासी के तक्ते की ओर बढ़े, वैसे ही भारत माता की जै, यानि कि फासी के लिए त पर वो जैसे जैसे आगे पहुँच रहे थे, जा रहे थे, वैसे वैसे उनके मूँ से जो है, भारत माता की जै, भारत माता की जै, और वंदे मातरम के नारे आकास में गूंजने लगी, यानि सभी लोग जो है, वंदे मातरम, भारत माता की जै, और स्वयम, राम प्रसाद बिस्मिल भी जो है, बोल ले लगे, वे हस्ते हस्ते पासी पर चड़ गए, कहनी कि हस्ते हस्ते जो है, उनको कोई भी तकलीफ नहीं हुई, और खुसी खुसी पासी पर वो चड़ गए, राम प्रसाथ बिस्मिल तो नहीं रहे, पर उनके गीत आज भी गूंज रहे, तो कि उन उन्होंने गीत लिखा था, जो गाना गाया था, वो आज भी हम लोग सुनते हैं, गाते हैं, ठीक है न, कौन सा गाना था उनका, क्या गीत था उनका, सरफरोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजवे कातिल में है, ये गीत आप लोगोंने भी सुना होगा, ठीक है, देजभक्ती की भावना में हमारा मन डूबा हुआ है, आपको इसको पूरा करने के लिए हमें अपने सामर्थ को बढ़ाना होगा, यहनी कि हमारा भी मन क्या है, देजभक्ती में डूबा है, हमें अपने सामर्थ को बढ़ाना पड़ेगा इसको पूरा करने ठीक है ना? 16 दिसम इनिससो सत्ताइस आजाबाद जेल वहाँ की घटना है रामपर्साद बिस्मिल ने जो पत्र लिखा था अपनी मा को वो पत्र हम आपको सुनाते हैं ठीक है? उस पत्र के बारे महीं जो तीन दिन पहले जेल में बाठ करके पासी से तीन दिन पहले ग्राम प्रसाद बिस्मिल जी ने जो पत्र अपनी मा को लिखा था वो पत्र ऐसा यह है पूजे माता जी साधर चरण बंदना इस संसार में मेरी किसी भी भोग विलास तथा सुख की इच्छा नहीं है यानि कि हमें उन्होंने अपनी माँ को बताया कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे कोई इच्छा नहीं है, कोई सुख नहीं चाहिए, कोई विलास, कोई भोग नहीं चाहिए, हम कुछ नहीं करना चाहते हैं, यानि हमें कोई इच्छा नहीं है, केवल एक ही इच्छा है, हम चाइते थे कि मरने से पहले अपनी मा के चलणों की कुछ सेवा उनको प्रापतो होती है ठीक है ना जिससे उनका जीवन सफल हो जाए बस इतनी ही उनकी कामना थी उनकी इतनी इच्छा थी किन्तु यह इच्छा पूर नहीं होती नहीं दिखाई देती ये आगे लिख रहे हैं कि तुमा ये इच्छा मेरी पूर होती नहीं दिखाई देती है क्योंकि सीग रही मेरी मृत्यू का संबाद सुनाया जाना है क्या जल्द ही हमको जो है क्वासी दे दी जाएगी हमारी इछा थी कि आपके चंड़ों की सेबा में प्राप्त होती लेकिन यह अवसं प्राप्त नहीं होगा क्यों क्यों कि मुझे फासी हो जाएगी देखो उन लोगों ने ट्रेन लूटा है ना ये तीजोरी लेके जा रहे हैं आगे पत्र में वो क्या लिखते हैं देखें क्या लिखते हैं पत्र में मरने से पहले मां मुझे विश्वास है कि तुम यह समझ कर धैर धारन करोगी कि गर्ब होगा कि मेरा पुत्र जो है क्या है भारत माता की रच्छा के लिए सहीद हो गया है ठीक है ना तो आपको जो है इस बात से धैरे धारण होगा ठीक है हाँ जब स्वाधीन भारत का इतिहास लिखा जाएगा तो किसी प्रष्ट पर उज्वल अच्छरों में मा तुम्हा के का बलिदान दिया है इस देश को आजाद करवाने में तीक है ना जन्मदात्री वर्दों की अंतिम समय में भी मेरा है दरण रहे यानी अपनी मासे वह प्रार्थना करते हैं कि मा मुझे जो है आसिरवादों की अंतिम छण में भी झो हम तूटे नहीं Аपने मार्ग से प्रणाम करता हुआ इस भारत माता के लिए सहीद हो जाओ तो ये आगे तुम्हारा बेटा राम प्रसाद बिस्मित ये उनका अंतिम उनके सब्द थे मरने से पहले जो उन्होंने अपनी मां को पत्र द्वारा लिखा था ठीक है अब आगे हैं असपाक उल्ला खां के बारे मे में से एक थे जिनका उद्देश ससत्र संगर्सकर भारत मा को सतंत करवाना था इनका भी उद्देश वही था जो राम प्रसाद बिस्मित का था जब उन्हें काकोरी कांड में फासी की सजा सुनाई गई राम प्रसाद बिस्मित के साथ असपाक उल्ला खां को भी जो है क्या एक बहुत बड़ी बिटम्मना है, क्या कौन सी बिटम्मना है, कि जो हमें सालों से लूटते आएं, मतलग जो लूटे रहे हैं, अंग्रेज, जो खुद लूट रहे हम लोग को, वे हमें लूट के अपराद में सजा सुना रहे हैं, यानि कि लूटे रहा, चोर, उल्टा जो ह ठीक है ना यानि खुद चोरी करते हैं और चोरी के ही इल्जाम में दूसरों को जो है पांसी की सज़ा सुना रहे काकोरी कांड में चार क्रांतिकारियों राम प्रसाद बिस्मिल अस्पाक उल्ला खां रोसन सिंग और राजेंद लाहरी को पांसी हुई थी यानि इन चारों को एक साथ फांसी दी गई थी काकोरी कांड में ठीक है आगे है अस्ताप उल्ला खां ने या पत्र फांसी के तक्ते पर चड़ने से तीन दिन पहले लिखा था उन्होंने भी एक पत्र लिखा था, फासी के तक्ते पर चड़ने से तीन दिन पहले, वे सब्द जो उन्होंने फासी के तक्ते पर चड़ते हुए बोले थे, आज भी हमारे कानों में गुज रहे हैं, फासी के तक्ते पर चड़ने से पहले, उन्होंने जो सब्द बोले थे, वो आज भी हम लोग उन गुनाते हैं, मैंने कभी किसी आदमी के खून से अपने हाथ नहीं रंगे, मेरा इंसाफ खुदा के सामने होगा, ऐसा उनके आखरी सब्ज थे, और वो क्या था, वतन हमारा रहे साद काम और आजाद, हमारा क्या है, अगर हम रहे ना रहे, ठीक है, य मेरे प्याले देशवासियों, भारत माता को आजाद करवाने के लिए, रंग मंच पर, यानि ये उनका पत्र है, जो उन्होंने लिखा था, आखरी समय में, भारत माता को आजाद करवाने के लिए, रंग मंच पर, हम अपनी भूमिका अदा कर चुके हैं, यानि इस देश को आजाद करवाने में जो भी हमसे बन पड़ा वो हमने किया चुकि अब हमारा अंतिम समय आ गया है ठीक है गलत किया या सही किया उनका कहना था इस देश को आजाद करवाने के लिए हमसे जो बन पड़ा है वो हमने किया अब वो सही था या फिर गलत था हमने जो भी किया सुतंतता पाने की भावना से प्रेरित हो करके किया यानि जो भी सही गलत किया वो हमने इस भाव से नहीं किया कि हमें कोई सही गलत का वो था हमने इस देश को आजाद करवाने के भाव से इस देश को सतंत करवाने की इच्छा से ही वो सारे काम किये, वो चाहे गलत हो, चाहे वो सही रहे, हमारे अपने निंदा करें या प्रसंसा, उनका कहना था, जो हमारे लोग हैं, वो हमारे निंदा करें या फिर प्रसंसा करें, लेकिन हमारे दुस्मनों तक को हमारी हिम्मत औ चड़ गए कुछ लोग कहते हैं कि हमने गुलामी को ना सहा है कुछ लोगों का कहना है कि हम गुलामी नहीं सहें और देश में आतंक वाद प्षेलाना चाहा है कुछ लोगों कुछ लोग दोए इनको आतंक वादी बोलने लगे या सब गलत है हमारे कितने ही साथी आज भी कभी भी किसी नुकसान पहुचाने वाले तक पर गोली नहीं चलाई, यानि हमारे जितने भी साथी थे, फिर नुकसान भी अगर हमारा करते थे, तो फिर भी हमारे कोई भी साथी उन पर गोली नहीं चलाता था, और लोग जो हमें आतंकवादी कहने लगी, यह हमारा उद्दे को जाया उसके लिए हमसे जो बन पड़ता था हम वो करते थे लोगों की नज़रों में चाहे वो गलत रहा हो चाहे वो सही रहा हो Biz बाइजा सरकार भी अंग्रेजों की और जज भी अंग्रेज की जोकि उस समय सरकार का सासं तो जज भी उनके वा करते थे सजा भी देने वाले वही और गुना भी जो है बताने वाले वही सरकार भी उनकी थी और जज भी उनके थे फिर नियाय की मांग किस से करे किस से नियाय की मांग किस से नियाय मांगे हम जजो ने हमें निर्दई बरबर मानावता पर कलंक आधी विसेशनों से पुकारा है जजो ने कहा तुम मानावता पर कलंक हो तुम निर्दई हो तीक ना ये सप्टाइ करके उनको पुकारा हमारे सासकों की कौम के जनरल डायर ने निहत्तों पर गोलियां चलवाई यानि जन्रल डायर का नाम आपने सुना होगा, बहुत कुरूर जो है अंग्रेश था वो, जन्रल था वो, उसने निहत्तों पर खुब गोलिया चलवाई, जिसमें बच्चे, बुढ़ो, इस्त्री, पुर्सो, सब उपर दनादन गोलिया दागी गई, तब इनसाफ के इन ठेक कुरों पर जो है गोली चलवा दिया था, उन्हें जो है मौत ले घाड उतार दिया था, तब किसी भी अंग्रेश ने या फिर किसी भी विक्ती ने उस जन्रल डायर के बारे में कोई सब्द नहीं कहा था, कि तुम कुरूर हो, तुम निर्दई हो, तुम जो है मानावता के नाम पर कलंक हो, ऐसा सब्द किसी ने नहीं खा था, लेकिन वही जो हम देश की भलाई के लिए, देश की आजादी के लिए, जब हम वही कांड हमने किया अंग्रेशों के साथ, तो हमें जो है इन सब्दों से नवा जा गया, यानि कि तुम कलंकी हो, तुम निर्दई हो, त माना उता के नाम पर जो है, क्या एक कलंक हो, ऐसा बोला जाने जाएगा, हिंदुस्तानी भाईओ, आप चाहे किसी भी धर्म या संपरदाय के मानने वाले हो, उनका कहना था, देश के काम में साथ रहो, यानि वो कहना चाहते थे, कि हिंदुस्तानी हो से, सभी लोगों से कह हो, आपस में मक लड़ो आई दूसरे से, रास्ते चाहे अलग हो, लेकिन उद्देश तो सबका एक ही हो, हमारे रास्ते भले ही एक अलग हो सकते हैं, लेकिन हमारा जो लच्छे है, उद्देश से है, मकसद है हमारा, भारत को अराजात करवाना, वो सभी का एक ही है, सभी का एकी देस की पूर्ति के साधन है, जितने लोग काम कर रहे हो, नवकर साही का मुकाबला करो, सभी लोग एक हो जावागे, तो यह जो, अंग्रेज हम पर सासं कर रहे हो, इनका जो है मुकाबला आप आजसानी से कर सकते हो अपने देश को आजाद करोगा देश के साथ करोड़ों मुसल्मानों में मैं पहला मुसल्मान हूँ यानि देश में उस समय साथ करोड़ों मुसल्मान थे जिसमें पहले वो मुसल्मान थे अस्वाब उल्ला खां जो देश की आजादी के लिए फांसी पर चड़ रहा है मैं पहला हूँ जो देश की आजादी के लिए फांसी पर चड़ रहा हूँ और मैं सब को सम्मोधित करना चाहता हूँ यह सिठ्छा देना चाहता हूँ कि आपस में बैर जो है छोड़ करके एक जुट हो जाओ और अंग्रेजी सासन को जड़ से उखार पेपो यह सोच कर मुझे गर्व महसूस होता है यह सब चान करके कि मैं पहला हूँ मुझे गर्व हो रहा है सभी को मेरा या सलाम हिंदुस्तान आजाद हो सब खुश रहें आपका भाई अस्पा यह उनका अंतिम पत्र था जो देश के लिए था देश के लोगों के लिए था इसके बाद इनको फासी हो गए तो यह चैप्टर यह पाठ आपका यहाँ पर समाप हो जाए ठीक है आपको प्रिश्ण उत्तर हैं इस लिंदी ब्लांक है यानि सही विकल्प देखतस्तान यह आपको जो है राइट के लिख करके भेज दिया जाएगा आपको भी अपनी कोर्स काफी में अच्छे से इसको लिखना है ठीक है तो बच्चो आज ही क्लास यही समा